Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। तो फ्रेंड्स, आज एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट है। बहुत बड़ा अनाउंसमेंट मतलब क्या? अरे यार, आप लोग एक बहुत ही ज्यादा डिमांड कर रहे थे एक सब्जेक्ट का, जो कि है दोस्तों ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बायोलॉजी का। तो फाइनली दोस्तों आज आप लोग का जो डिमांड है वो आज हम पूरा करने जा रहे हैं। यानी आज से आपको मिलने जा रहा होगा हमारे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के साइंस स्ट्रीम सब्जेक्ट के बच्चों का हमारा बायोलॉजी का वीडियो। और आज का दिन शुरुआत करेंगे बायोलॉजी से। तो बायोलॉजी क्या होता है, अब तक आपने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में बहुत सारे बायोलॉजी पढ़े हैं, तो उसको भी लेके चलेंगे आगे कंसेप्चुअल नॉलेज के साथ। तो हमारे साथ इस वक्त प्रेजेंट है अभिषेक सर, जो कि आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से ट्वेल्थ का बायोलॉजी पढ़ाने वाले हैं with the all conceptual knowledge and बहुत मजेदार होने वाला है। तो सबसे पहले मैं माइक दे दूंगा अभिषेक सर को, कंटिन्यू करने वाले हैं वो, अपने बारे में बताएंगे, बायोलॉजी क्या है उसके बारे में बताएंगे। तो आज का लेक्चर छोटा होगा लेकिन मजा जरूर आएगा आप लोग को, ध्यान से देखना। लेकिन आप लोग से एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप लोग के डिमांड के वजह से हम लोग बहुत सारी चीज स्टार्ट कर चुके हैं। ट्वेल्थ के वीडियोस फिजिक्स के कंटिन्यूस आ रहे हैं, मैथ्स में के मैथ्स के वीडियो खुद मैं पढ़ा रहा हूं, केमिस्ट्री के भी बहुत जल्द आपको देखने मिल जाएंगे। लेकिन आज से बायो का लेक्चर मिल रहा है। तो ये जितने भी वीडियोस है ना, बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जितना हो सके आप अपने सभी दोस्तों तक, रिलेटिव्स तक, जो भी साइंस स्ट्रीम में पढ़ रहा है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में, उन तक हमारे वीडियोस को जरूर से शेयर करना। हो सकता है बहुत सारे लोगों का भलाई हो जाए। ठीक है, तो चलो I am handling the mic to Abhishek sir and बाकी अभिषेक सर कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, thank you.
Thank you so much sir. तो hello and welcome back to this channel. मेरा नाम है अभिषेक और आप सबको पता है कि आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, जैसा कि राहुल सर ने बताया, आज हम लोग 12th Biology स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। और 12th Biology का पहला चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है reproduction in lower and higher plants, ठीक है। इलेवेंथ में आप सबने प्लांट किंगडम प्लांट ही पढ़ा होगा, जिसके अंदर आपने दो टाइप के आ, ये क्लासिफिकेशंस पढ़े होंगे, एक था क्रिप्टोगैमी और एक था फेनेरोगैमी, ठीक है। तो क्रिप्टोगैमी में जनरली जो लोअर प्लांट्स थे वो आते थे, ठीक है, जैसे थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, ये आते थे किसके अंदर, जो लोअर प्लांट्स थे। तो हम लोग लोअर प्लांट्स के अंदर भी कैसे reproduction होता है वो भी देखने वाले हैं, और साथ ही साथ हायर प्लांट्स जैसे एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म, ठीक है, उनके अंदर कैसे reproduction हो रहा है वो भी हम लोग आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो देखो, सबसे पहली बात कि बायोलॉजी को आपको रट्टा नहीं मारना है, ठीक है। बायोलॉजी इतना इजी सब्जेक्ट है, मैं आपको बायोलॉजी इतनी इजी बना दूंगा कि आपको प्यार हो जाएगा बायोलॉजी से, ठीक है। बस आपको करना क्या है, आपको पूरे लेक्चर्स को ध्यान से देखना है और साथ में एक पेन और एक पेपर लेके बैठना है जिसमें आप जो जो मैं आपको चीजें बता रहा हूं वो वो चीजें आप नोट डाउन कर सके, ठीक है। समझ में आया आपको? तो आज हम लोग सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं कि एक ग्रुप हमारे लेसन्स का रोड मैप देख लेते हैं कि कैसे हम पूरे लेसन्स को पढ़ने वाले हैं, क्योंकि अगर आपके ब्रेन में एक रोड मैप होगा तो आपको चैप्टर थोड़ा लेंदी नहीं लगेगा। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो क्या चैप्टर लेके बैठ जाते हैं, लेकिन वो पढ़ते रहते पढ़ते रहते हैं और उनको लगता है कि यार चैप्टर खत्म ही नहीं हो रहा, कितना बड़ा चैप्टर है, क्योंकि उनके दिमाग में रोड मैप नहीं होता कि क्या क्या हमको पढ़ना है लेसन्स में, ठीक है। लेकिन इस लेसन में हम लोग सबसे पहले और हर लेसन पढ़ते टाइम पे हम लोग सबसे पहले ये देखेंगे कि इस पूरे लेसन में हमको पढ़ना क्या क्या है, ठीक है। शुरू करें।
तो चलो सबसे पहले हम लोग को पढ़ना है reproduction होता क्या है, ठीक है। सबसे पहले बेसिक डेफिनेशन हम लोग को पता करना है कि reproduction एक्चुअल में होता क्या है बच्चों। तो सबसे पहले हम लोग reproduction पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद उसके कुछ टाइप्स पढ़ेंगे कि कौन कौन से टाइप्स के reproduction हो रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एक मेजर टाइप है एसेक्सुअल reproduction. एसेक्सुअल reproduction क्या होता है और उसके बाद हम लोग जंप करेंगे किसकी तरफ, सेक्सुअल reproduction की तरफ, ठीक है। क्लियर है। नेक्स्ट पार्ट हम लोग पढ़ेंगे। आप देखो सबको पता है कि सेक्सुअल reproduction में दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, जनरली दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, कुछ कुछ एक्सेप्शंस केस भी होते हैं जिसके अंदर एक पेरेंट के अंदर भी सेक्सुअल reproduction हो रही है, बताऊंगा मैं कहां कहां पे होती है, ठीक है। लेकिन जनरली हम लोग देखने वाले हैं हायर प्लांट्स के अंदर सेक्सुअल reproduction देखने मिलती है, जैसा हम लोग ने इलेवेंथ में पढ़ा था, याद है ना इलेवेंथ का, भूलना मत, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग मेल पार्ट के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, मेल पार्ट के बारे में पढ़ेंगे। और प्लांट के अंदर ये एक बेसिक चीज होती है। देखो आपने ह्यूमंस के बारे में पढ़ा होगा कि ह्यूमंस में कैसा होता है, जो सेक्स ऑर्गन होता है उसके अंदर डायरेक्ट गैमीट फॉर्म हो जाता है, लेकिन प्लांट्स के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता। प्लांट्स के अंदर क्या होता है, सबसे जो मेल पार्ट होगा उसके अंदर पहले स्पोर्स फॉर्म होंगे, ठीक है, और वो स्पोर्स आगे चल के क्या बनाएंगे, गैमीट बनाएंगे। समझ में आ रही है बात? जो मेल पार्ट होगा, मेल पार्ट प्लांट, प्लांट में कौन सा होता है, एंड्रोशियम, याद आ रहा है? एंड्रोशियम का एक छोटा पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं, स्टेमन, ठीक है। तो जो मेल पार्ट होगा वो सबसे पहले क्या बनाएगा, स्पोर्स बनाएगा। तो मेल के स्पोर्स को हम लोग कहते हैं माइक्रोस्पोर्स, ठीक है, और फीमेल के स्पोर्स को हम लोग कहते हैं मेगास्पोर्स। तो हम लोग सबसे पहले माइक्रोस्पोर्स बनाना सीखेंगे, फीमेल के अंदर मेगास्पोर्स बनाना सीखेंगे, और उसके बाद उन स्पोर्स से आगे चल के क्या बनेगा, गैमीट बनेगा, ठीक है। तो हाँ, सबसे पहले हमारा काम क्या है सेक्सुअल reproduction में, पहले मेल पार्ट को पढ़ना कि मेल पार्ट का कौन सा ऑर्गन हमको पढ़ना है, उस ऑर्गन का स्ट्रक्चर पढ़ना है हमको, उसके अंदर क्या क्या प्रेजेंट है, सारे नाम हमको याद रखने। देखो नाम बच्चे डर जाते हैं, ठीक है, कि बायोलॉजी में इतने सारे नाम है सर कैसे होगा। डरना नहीं है, ठीक है। मैं आपको एकदम इजीली बताते जाऊंगा किस स्ट्रक्चर में कहाँ पे कौन सा नाम है और उसको आपको एकदम इजीली मेमोराइज करना है। मैं आपको बताऊंगा हर एक चीजें कैसे याद करनी है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो सबसे पहला पार्ट हम लोग मेल पार्ट को पढ़ेंगे, उसके अंदर स्पोर्स फॉर्मेशन सीखेंगे और उसके बाद गैमीट फॉर्मेशन, ठीक है। स्पोर्स के वो स्पोर्स कैसे गैमीट बनाएगा। नेक्स्ट चीज हम लोग वही चीज किसके अंदर पढ़ेंगे, फीमेल पार्ट के अंदर पढ़ेंगे। तो फीमेल पार्ट के अंदर भी फीमेल पार्ट कौन सा होता है, गाइनोशियम, ठीक है। गाइनोशियम के अंदर क्या होगा, फिर स्पोर्स फॉर्म होगा, ठीक है। कौन सा स्पोर्स फीमेल में फॉर्म होता है, मेगास्पोर फॉर्म होता है, और उस मेगास्पोर के अंदर क्या फॉर्म होगा, गैमीट फॉर्म होगा। समझ में आ रहा है, ठीक है। उसके बाद अब जैसे ही मेल पार्ट बन गया, फीमेल पार्ट बन गया, अब दोनों पार्ट्स को ज्वाइन भी तो करना है, फ्यूज भी तो करना है। तो उस प्रोसेस को, मतलब जहां से मेल पार्ट फीमेल पार्ट तक पहुंचता है, ठीक है, इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, पॉलिनेशन, ठीक है। ये आपने टेंथ में पढ़ा होगा। टेंथ में क्या, जब मेल पार्ट, मेल का जो पोलन ग्रेन है, पोलन ग्रेन क्या होता है पता है, स्पोर होता है, ठीक है। मेल पार्ट का जो स्पोर होता है, माइक्रोस्पोर होता है, वो पोलन ग्रेन होता है। तो पोलन ग्रेन उड़ के फीमेल पार्ट पे जाता है और इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, पॉलिनेशन।
समझ में आ रहा है? ठीक है। उसके बाद जैसे ही मेल और फीमेल यूनाइट हो जाएंगे, फ्यूज हो जाएंगे, उस, उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, फर्टिलाइजेशन। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या होता है, जब मेल पार्ट और फीमेल पार्ट क्या हो जाता है, फ्यूज हो जाता है। समझ में आया? और जैसे ही मेल पार्ट और फीमेल पार्ट फ्यूज हो जाएगा, फर्टिलाइज हो जाएगा, वहां पे क्या प्रोड्यूस हो जाएगा, सीड प्रोड्यूस हो जाएगा। क्या प्रोड्यूस हो जाएगा, सीड। ठीक है, और सीड से ही आगे चल के दूसरे प्लांट का जर्मिनेशन हो पाता है। समझ में आ रहा है? तो ये एक टोटल ओवरऑल चैप्टर का ओवरव्यू है, एक रोड मैप है कि किस प्रकार से हम लोग कौन कौन से टॉपिक्स हम लोग इस लेसन में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो हम लोग पहला टॉपिक स्टार्ट कर देते हैं, छोटा सा टॉपिक है, सबसे हम लोग जान लेते हैं कि ये reproduction आखिरकार होता क्या है। ठीक है, तो देखो इस वर्ड का क्या लिखा है यहाँ पे, reproduction लिखा है, मतलब कुछ चीज प्रोड्यूस होने वाली है। ठीक है, कोई चीज क्या होने वाली है, प्रोड्यूस होने वाली है। दिख रहा है यहाँ पे प्रोडक्शन लिखा हुआ है, इसका मतलब कुछ चीज क्या होने वाला है, प्रोड्यूस होने वाला है। और साथ में यहाँ पे एक और वर्ड दिया हुआ है री। री का मतलब होता है वापस। ठीक है, वापस प्रोडक्शन हम लोग कर रहे हैं सेम स्पीशीज का। अगर एक स्पीशीज, ठीक है, एक स्पीशीज कोई एक ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करता है जो उसी के जैसा दिखता है, जैसे डॉग की एक स्पीशीज है, ठीक है, अब जब वो reproduction करेगा तो उसका जो ऑफस्प्रिंग आएगा वो भी एक डॉग ही होगा। ठीक है, वो तो कैट नहीं हो सकता ना। अब डॉग का reproduction जब होगा तो उसके जो स्पीशीज आएगी वो भी क्या होगा, डॉग ही होगा। इसीलिए क्या कह रहे हैं हम लोग, production of the same species. ठीक है, production of the same species, उसी को क्या कहते हैं हम लोग, reproduction कहते हैं। सही है। अब reproduction जरूरी क्यों है, हमारे बुक में लिखा हुआ है reproduction जरूरी क्यों है, क्योंकि हमारी जो स्पीशीज है उसको कंटिन्यू रखने के लिए अगर reproduction नहीं हुआ तो हमारी जो स्पीशीज है वो एक्सटिंक्ट हो जाएगी। ठीक है, समझ में आ रहा है, हमारी जो स्पीशीज है वो क्या हो जाएगी, एक्सटिंक्ट हो जाएगी और इस दुनिया में कुछ नहीं रहेगा फिर। तो हमारी स्पीशीज का जो कंटिन्यूएशन है, लाइफ का जो कंटिन्यूएशन है, उसे बरकरार रखने के लिए reproduction बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। समझ में आ रहा है? ठीक है, तो अभी हम लोग देखते हैं reproduction के टाइप कितने हैं। अब देखो, हर ऑर्गेनिज्म में हर ऑर्गेनिज्म में हर ऑर्गेनिज्म अपने तरीके से reproduction करता है, सबका अलग अलग प्रोसेस होता है, लेकिन जनरली हम लोग ने reproduction को दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। एक है, सॉरी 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 जनरली हम लोग ने दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। एक है एसेक्सुअल reproduction, ठीक है, एक है एसेक्सुअल reproduction और दूसरा है सेक्सुअल reproduction. ये दोनों में आपको डिफरेंस पता होना बहुत जरूरी है। कई बार बच्चे कंफ्यूज जाते हैं कि यहाँ पे सेक्सुअल reproduction है या एसेक्सुअल reproduction है। तो मैं आपको एक तरीका बता देता हूँ जिससे आपको श्योर हो जाएगा कि हाँ ये सेक्सुअल reproduction है। हमेशा याद रखना कि सेक्सुअल reproduction के अंदर फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस होती है। क्या वो टेक प्लेस होती है?
फर्टिलाइजेशन, ठीक है। तो अगर कहीं पे भी फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस हो रही है, फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या है, fusion of male and female gamete. जब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट दोनों एक दूसरे से फ्यूज हो जाएंगे, ठीक है, उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, फर्टिलाइजेशन। अब फर्टिलाइजेशन जहां पे भी हो रही है, ठीक है, जहां कहीं भी फर्टिलाइजेशन ये प्रोसेस हो रही होगी उसे हम लोग सेक्सुअल Reproduction ही कहेंगे, ठीक है। हमेशा रखना कि जहां पे भी फर्टिलाइजेशन हो रही है उसे हम लोग क्या कहेंगे, सेक्सुअल Reproduction, ठीक है। जनरली सेक्सुअल Reproduction के अंदर दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। जनरली सेक्सुअल Reproduction के अंदर दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं। अब मैंने जनरली क्यों बोला, क्योंकि कुछ एक ऐसे एक्सेप्शन भी हमारे नेचर में प्रेजेंट है जहां पे एक पेरेंट के एक पेरेंट में भी सेक्सुअल Reproduction देखने मिलती है, ठीक है। अब आप लोग बोल रहे हो कि सर ये आप क्या बोल रहे हो, बट ये बात देखो, नेचर में हर एक चीज पॉसिबल है, जो आप नहीं सोच सकते ना नेचर में वो भी पॉसिबल है, ठीक है। तो जनरली Reproduction के अंदर दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, जैसे हमारे ह्यूमंस के अंदर होता है, तो ह्यूमंस के अंदर क्या होता है, एक मेल बॉडी होती है और एक फीमेल बॉडी होती है। मेल बॉडी मेल गैमेट को प्रोड्यूस करेगा और female female body female gamete को प्रोड्यूस करेगी, और दोनों आगे आगे चल के क्या हो जाएंगे, फ्यूज हो जाएंगे, जिसे फर्टिलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। लेकिन कभी कभी क्या होता है, कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर सिर्फ एक पेरेंट इन्वॉल्व होता है, वन पेरेंट, ठीक है। कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर कैसा होता है, वन पेरेंट इन्वॉल्व होता है। अब ये कैसे, मैं आपको एग्जांपल देता हूं, ठीक है। अब देखो, जनरली जो टू पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं वो लोग यूनिसेक्सुअल होते हैं, ठीक है। यूनिसेक्सुअल का मतलब क्या होता है कि एक बॉडी में सिर्फ एक ही सेक्सुअल कैरेक्टर्स प्रेजेंट हो सकती है, जैसे मेल के अंदर होता है, ठीक है, ह्यूमंस के अंदर होता है, सॉरी ह्यूमंस के अंदर क्या होगा, एक मेल की बॉडी अलग होगी और एक फीमेल की बॉडी अलग होगी, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, यूनिसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म। लेकिन कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो बाइसेक्सुअल्स होते हैं, ठीक है। बाइसेक्सुअल मतलब क्या होता है कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनकी एक ही बॉडी में, ठीक है, ऐसे ऑर्गेनिज्म, ध्यान से सुनना, ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनकी एक ही बॉडी में मेल गैमेट भी प्रेजेंट है और फीमेल गैमेट भी प्रेजेंट है, मतलब मेल पार्ट भी प्रेजेंट है और फीमेल पार्ट भी प्रेजेंट। तो अब मेल पार्ट मेल गैमेट बनाएगा और फीमेल पार्ट फीमेल गैमेट बनाएगा, ठीक है, और वो दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को फ्यूज कर देंगे। समझ में आ रहा है, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पे देखो, हाँ, तो इसमें क्या होगा, मेल पार्ट बाइसेक्सुअल है, मतलब एक ही बॉडी के अंदर दोनों पार्ट प्रेजेंट है। इसका मैं तुम्हें एक एग्जांपल देता हूं, याद करो तुम लोग ने इलेवेंथ में पढ़ा होगा किंगडम एनिमेलिया में, तुम लोग ने पढ़ा होगा प्लेटी हेलमिन्थस, याद आ रहा है तुम लोग ने एनिमल किंगडम एनिमेलिया में पढ़ा है प्लेटी हेलमिन्थस, उसका एक एग्जाम्पल था टेप वॉर्म, याद आ रहा है, कुछ याद आ रहा है टेपवर्म के बारे में? कहाँ प्रेजेंट होता है टेपवर्म? ह्यूमन के बॉडी के अंदर, ह्यूमन के इंटेस्टाइन के अंदर प्रेजेंट होता है, और हर ह्यूमन में सिर्फ एक ही टेपवर्म प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है। तो अगर अब ह्यूमन का जो टेपवर्म होता है वो तो बाइसेक्सुअल है, ठीक है, तो अब तो ऐसा नहीं होगा कि टेपवर्म क्या करेगा कि reproduction ब्रेक लेके हमारे बॉडी से बाहर जाएगा, फिर reproduction करके वापस हमारी बॉडी में आएगा, ऐसा कुछ नहीं करेगा, ठीक है। तो ये इतने अभागी ऑर्गेनिजम्स है कि इनको खुद के ही मेल गैमेट, खुद के ही फीमेल गैमेट को क्या करना पड़ता है, फ्यूज कराना पड़ता है। देखो यहाँ पे फ्यूजन यहाँ पे भी हो रही है, ठीक है, फर्टिलाइजेशन यहाँ पे भी हो रही है, लेकिन यहाँ पे पेरेंट कितने इन्वॉल्व है, सिर्फ एक ही पेरेंट इन्वॉल्व है, समझ में आ रहा है। तो ये सेक्सुअल reproduction अभी भी है, ठीक है। सेक्सुअल reproduction अभी भी क्यों है, क्योंकि इसके अंदर फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस हो रही है, ठीक है। इसके अंदर क्या टेक प्लेस हो रही है, फर्टिलाइजेशन। तो अगर फर्टिलाइजेशन हो रही है इसका मतलब ये अभी भी क्या है, सेक्सुअल reproduction ही है, लेकिन इसका जो फर्टिलाइजेशन है वो कैसा फर्टिलाइजेशन है, इसे हम लोग कहेंगे सेल्फ फर्टिलाइजेशन। मतलब ये खुद ही के मेल ऑर्गेन मेल गैमेट को खुद ही के फीमेल गैमेट से क्या कर ले रहा है, फर्टिलाइज कर रहा है। तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, सेल्फ फर्टी फर्टिलाइजेशन। समझ में आ रहा है बच्चों? ठीक है। तो कभी भी आपसे कोई पूछे, ठीक है, आपके स्कूल में या फिर जहां पे भी आप ऑफलाइन क्लासेस जाते हो, कोई भी आपसे पूछे कि सिर्फ सेक्सुअल reproduction क्या होती है, तो आपको हमेशा याद रखना चाहिए सेक्सुअल reproduction की पहचान क्या है, फर्टिलाइजेशन। जहां कहीं भी फर्टिलाइजेशन हो रही होगी, ठीक है, जहां कहीं भी फर्टिलाइजेशन हो रही होगी उसे हम लोग क्या कहेंगे, सेक्सुअल reproduction. अब ये तो हो गई सेक्सुअल reproduction की बात। अब हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं एसेक्सुअल reproduction के बारे में। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन हो रही थी, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस नहीं होगी, ठीक है। हमेशा याद रखना कि एसेक्सुअल reproduction में फर्टिलाइजेशन कभी भी टेक प्लेस नहीं होती है, ठीक है। तो अब फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस नहीं हो रही है, मतलब यहाँ पे दो पेरेंट का इन्वॉल्व इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, तो ये ये जनरली सिंगल पेरेंट, ये जनरली एक पेरेंट के ही अंदर देखने को मिलती है। और जितने भी, अगर हम लोग प्लांट्स की बात करें, ठीक है, प्लांट्स की बात करें तो जितने भी लोअर प्लांट्स हैं, ठीक है, जितने भी लोअर प्लांट्स जैसे ब्रायोफाइटा, थैलोफाइटा, जो जितने भी लोअर प्लांट्स हैं उनके अंदर एसेक्सुअल reproduction देखने के लिए मिलती है। अब देखो एसेक्सुअल reproduction भी दो टाइप के, कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर गैमेट फॉर्म हो जाता है, ठीक है, एसेक्सुअल reproduction की बात कर रहा हूँ, कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर गैमेट फॉर्म हो जाता है, लेकिन फिर भी वो गैमेट फ्यूज नहीं हो पाता, ठीक है। देखो जनरली हमको क्या पता लगता है कि गैमेट हमेशा सेक्सुअल reproduction में ही फॉर्म होगा, क्योंकि तभी आगे चल के दो गैमेट फ्यूज होंगे। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि एसेक्सुअल reproduction के अंदर भी गैमेट फॉर्म हो जाते हैं, तो यहाँ पे भी दो पार्ट हो जाएंगे, एक जहां पे गैमेट प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, नो गैमेट फॉर्मेशन, समझ में आ रहा है, ठीक है, एक ऐसा कंडीशन हो जाएगा जहां पे गैमेट फॉर्म नहीं हो रहा है, और दूसरा ये कंडीशन हो जाएगा जहां पे क्या फॉर्म हो रहा है, गैमेट फॉर्म हो रहा है। अब आप बोल रहे हो कि सर इसके भी एग्जांपल दो, हमें ये भी बताओ कि कहाँ कौन सा ऐसा एसेक्सुअल reproduction है जहां पे गैमेट फॉर्म होता है। तो आपने सुना होगा हनी बीज, हनी बीज के बारे में आपने सुना है, हनी बीज के अंदर सेक्सुअल reproduction कैसे होता है, ठीक है, इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं, सॉरी, ठीक है, हनी बीज के अंदर होता है। हनी बीज के अंदर क्या होता है, जो मेल ड्रोन्स होते हैं, ठीक है, जो मेल ड्रोन्स होते हैं वो कैसे फॉर्म होते हैं, उनका गैमेट तो फॉर्म हो जाता है, ठीक है, उनके अंदर गैमेट तो फॉर्म हो जाता है, लेकिन बेचारे उनका गैमेट का फ्यूजन नहीं हो पाता, तो वो एसेक्सुअल reproduction ही कर रहे हैं क्योंकि वहां पे फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस नहीं हो रही है, लेकिन फिर भी उनके अंदर क्या फॉर्म हो रहा है, गैमेट फॉर्म हो रहा है। और जहां पे गैमेट नहीं फॉर्म हो रहे उसके बड़े सारे एग्जाम्पल्स हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा बात कर लेते हैं सेक्सुअल reproduction के बारे में कि हम लोग कौन कौन से चीजें इस लेसन में पढ़ने वाले हैं, बाकी चीजें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे एसेक्सुअल reproduction में बाइनरी फिजन के बारे में, ठीक है। बाइनरी फिजन क्या होती है, ये आपने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है, ठीक है, बाइनरी फिजन होती क्या है। नेक्स्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं बडिंग के बारे में, ठीक है। ये वो टॉपिक्स है जो हम लोग एसेक्सुअल reproduction के अंदर पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे, बाइनरी फिजन के बारे में, दूसरा हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, बडिंग के बारे में। तीसरी चीज जो हम लोग पढ़ेंगे वो है स्पोर्स फॉर्मेशन, ठीक है। कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे भी होते हैं जो क्या फॉर्म करते हैं, स्पोर्स फॉर्म करते हैं, तो हम लोग स्पोर फॉर्मेशन के बारे में भी पढ़ेंगे। फोर्थ हम लोग पढ़ने वाले हैं फ्रेगमेंटेशन, एक सेकेंड, ठीक है। तो क्या क्या पढ़ना है हम लोग को, बाइनरी फिशन पढ़ना है, बडिंग पढ़ना है, स्पोर्स फॉर्मेशन पढ़ना है, फ्रेगमेंटेशन पढ़ना है, और एक लास्ट चीज है जिसे हम लोग कहते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशन। क्या कहते हैं इसे हम लोग, वेजिटेटिव प्रोपगेशन। ठीक है, बोर्ड साथ नहीं दे रहा बच्चों मेरा, ठीक है। तो जनरली हम लोग को ये चीजें पढ़नी है किसके अंदर, एसेक्सुअल reproduction के अंदर, और उसके बाद हमारा जो मेन टॉपिक है वो हम लोग कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपको ये सारी चीजें जो मैंने आपको बेसिक बेसिक नॉलेज बताई है वो आपको समझ में आई होंगी, नहीं आई होंगी, क्योंकि अगर आप बेसिक चीजों को नहीं समझोगे तो आपको आगे की चीजें नहीं समझ में आएंगी, ठीक है। अगर आपका बेस स्ट्रांग होगा तभी तो उसके ऊपर चीजें जो आप आगे की चीजें पढ़ोगे, डिफिकल्ट चीजें पढ़ोगे, वो आपका वो आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया तो चैनल को लाइक करना भूलना मत, ठीक है, लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और आपको अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है, ठीक है। तो आज हम लोग इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं और हम लोग कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।